आज की इस एपिसोड में डिस्कस करने वाले हैं वेदांता स्टॉक के बारे में। और वेदांता स्टॉक को डिस्कस करने के मुख्य कारण ये हैं कि ट्वेंटी फर्स्ट को तो ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर को इसके मीटिंग होने हैं और इसके साथ ही देखेंगे तो बहुत सारे न्यूज इस स्टॉक में इस समय ट्रेंड होते दिख रहा है। और एक हमने देखा कि एस एन पी के द्वारा इसको डाउनग्रेड करा गया और इसके साथ ही देखेंगे जो बॉन्ड मैच्योरिटी है वो लगभग टू बिलियन डॉलर के बॉन्ड मैच्योर होने हैं और इसके डेट को एक्सटेंड करने को लेकर के ही ये मीटिंग होना है। अगर सक्सेसफुली इसके निवेशक और बोर्ड की जो बैठकी है वो अगर सही से होती है तो ये काफ़ी पॉजिटिव होगा और यहाँ से टर्न अराउंड स्टॉक को 290 और 320 तक के लेवल्स इजीली अचीव कराते दिख सकता है। लेकिन अगर ये बोर्ड मीटिंग का जो आउटकम है वो अगर एक्सपेक्टेड नहीं होता है फिर यहाँ से पैनिक भी आपको नीचे के तरफ 200 तक के लेवल्स दिखेंगे। यानी यहाँ वही लोग ट्रेड में जाएंगे जो वॉलेटिलिटी को पसंद करते हैं। अगर आप कंजर्वेटिव ट्रेडर हैं, अगर आपको वॉलेटिलिटी पसंद नहीं है तो ऐसे स्टॉक को बिल्कुल आपने इग्नोर करना चाहिए। यहाँ देखेंगे जो टू बिलियन डॉलर जो एनसीडी या फिर बॉन्ड के थ्रू फंड रेज करे हैं उसकी मैच्योरिटी होनी है और इसी के कारण यहाँ वॉलेटिलिटी भी दिख सकता है। और इसके साथ ही 1.5 मिलियन फंड जो है वो गोवा के मिनिस्ट्री माइन सेक्रेटरी के तरफ से एक्सट्रैक्शन स्टोन को लेकर के जो कि अनऑथराइज था ये पेनल्टी करा गया है। इसके अलावा जो डिलीवरी है वो तो काफ़ी बेटर है लेकिन टेक्निकल ट्रेंड वीक है। और जो हमने बात कही कि वॉलेटिलिटी लेंगे इस समय कंसोलिडेट है। लास्ट टाइम ब्रेकडाउन करा, किस प्रकार की गिरावट देखा आपने, तो 246 के ऊपर ही लॉन्ग करेंगे। जब तक 246 के लेवल को ब्रेकआउट नहीं करे बिल्कुल इस समय लॉन्ग करने से इग्नोर करेंगे। इस समय मुझे लगता है कि 228 के लेवल को ब्रेकडाउन करा तो निगेटिव और 246 के लेवल को ब्रेकआउट करा तो पॉजिटिव ट्रेंड दिखेगा।